Rape के केस में अक्यूज का एग्जामिनेशन एग्जामिनेशन 53 ए सीआरपीसी के अनुसार करते हैं। तो एग्जामिनेशन किसकी रिक्वेस्ट पे करते हैं? Police officer not below the rank of sub inspector. आगे है, यदि कोई एक्यूज खुद बोलता है एग्जामिनेशन के लिए तो उसे 54 ए सीआरपीसी के अनुसार एग्जामिन करेंगे। आगे है, किसको प्रेफरेंस देंगे? तो जिसने विक्टिम का एग्जामिनेशन करा है उसको प्रेफरेबल माना गया है कि वह सेम फिजिशियन ही अक्यूज का एग्जामिनेशन करे। क्यों? क्योंकि वह बेटर कोरिलेशन बनाता है। आगे है प्रिलिमिनरी डाटा यूज नोट करेंगे एक्यूज की, उसके बाद हिस्ट्री लेंगे, ब्रीफ डिस्क्रिप्शन लेंगे असॉल्ट के बारे में, फिजिकल एग्जामिनेशन जैसे BP, pulse, temperature, build, general appearance, उसका इमोशनल स्टेटस, क्लोथ, क्लोथ पे कोई ब्लड है क्या, ब्लड स्टेन है, सेमाइनल स्टेन, हेयर, टीयर और फॉरेन मटेरियल तो नहीं है, उन, उसको एग्जामिन करेंगे और नोट करेंगे। फिंगर नेल स्क्रैपिंग लेंगे। आगे इन्फ्लुएंस ऑफ अल्कोहल और ड्रग के इन्फ्लुएंस में तो नहीं, इंजरी नोट करेंगे बॉडी पे, जेनाइटल उसके डेवलप हुए कि नहीं, with special reference to potency. आगे है कि वह उसने मतलब असॉल्ट के बाद क्या बात कर लिया है, डेफिकेशन या यूरिनेशन किया कि नहीं, इसको नोट करेंगे। वेनरल डिसीज प्रेजेंट है कि एब्सेंट है। हम स्मेग्मा को देखेंगे। स्मेग्मा क्या होता है? डी स्क्वामेटेड एपिथेलियम होती है पेनिस पे। तो जो ये एपिथेलियम होती है बंद वन डे में बन जाती है। तो यदि पेन पीनो मतलब कि इंटरकोर्स हुआ है तो ये स्मेग्मा एब्सेंट होगा, तो या फिर स्मेग्मा तब एब्सेंट होगा जब वॉश कर लिया। अगर स्मेग्मा प्रेजेंट है तो ये बताता है कि पेनिट्रेशन नहीं हुआ है विद इन वन डे। आगे है कि हम वेजाइनल एपिथेलियम को डिटेक्ट करेंगे पेनिस पे। तो क्या होता है कि जो लोकार्ड प्रिंसिपल ऑफ एक्सचेंज पे आधारित है ये वेजाइनल एपिथेलियम को डिटेक्ट करना। क्या होता है कि जो इंटरकोर्स के दौरान जो वेजाइनल एपिथेलियम है वो पेनिस पे आ जाती है, एक्सचेंज हो जाता है। तो जो वेजाइनल एपिथेलियम है उसमें ग्लाइकोजन था, तो ग्लाइकोजन स्टोर रहता है, तो ल्यूगोल आयोडीन जब अप्लाई करते हैं तो वह ब्राउन कलर में चेंज हो जाएगा। तो ये टेस्ट पॉजिटिव है, मतलब कि सेक्सुअल इंटरकोर्स हुआ है। ये टेस्ट पॉजिटिव रहता है till four day of intercourse. आगे है कलेक्शन ऑफ एविडेंस। तो क्या क्या एविडेंस लेंगे? ब्लड लेंगे, ब्लड ट्यूब ट्यूब में लेंगे, एक में हम सीरोलॉजिकल डायग्नोसिस और एक ड्रग की स्क्रीनिंग के लिए। ओरल स्वेब लेंगे, प्यूबिक हेयर सैंपल के रूप में मिले तो लेंगे। आगे hair, fibre, blood stain on body और क्लोथ को कलेक्ट करेंगे। Urethral discharge for gonorrhoea, finger nail scraping, penile washing किसके लिए? Presence of vaginal epithelium detect करेंगे। आगे है ओपिनियन, या तो पेनिट्रेशन हुआ है या नहीं हुआ है। तो यदि दो ओपिनियन हो सकते हैं तो there is no sign of indicative of recent vaginal anal urethral penetration, या फिर साइन है indicative of recent vaginal anal urethral penetration, तो मतलब प्रेजेंस ऑफ इंजरी मिलेगी इसमें, वेजाइनल एपिथेलियम मिली होगी। तो ये हमने कंप्लीट करा medico legal examination of accused. Thank you.